दोस्तों यदि आप बेगान लगाते हैं तो आपके आने सबस्वरी समय आती है वो दो प्रकार से आती है je इस फूट बूरदल की और सूट लागिए याशान है तो सूट बूरर के लिए क्ला पाई लेका करें हो revision वहाँ पर अच्छे ध्यान से देखेंगे तो एक छेद होता है वहाँ पर और छेद के अंदर हम देखेंगे वहाँ पर तो एक हमें इल्ली मिलती है वह होती है इस्टाम बोरर में क्या होता है कि एक मक्ही होती है जो मक्ही जो हमारे तने के अंदर जो अंडा दे देती है वही इल्ली नीचे गिरती है जमीन पर और फिर कोचसा वस्ता में चलिया। और कोचसा वस्ते में जाने के बाद फिर वही जो है मख्ही का रूप ले लेती है। तो इस टाइप से उसका साइकल चलते रहता है। मैं जो है अगर पाओना इसके तीनों सपर काम करना होगा में कि रहए मखी आती है और हमारे ख़ंग Combat ऑंड़ा होते रहता है और बड़ा हो ते रहता है और बड़े होने के बाद ने का लेकिती है और इयली पूरे फ dense को अधिरा के खरांग कर देती है और फिर उस फल का कोई मतलब ने रह जाता नहीं उसको हम खा सकते हैं और ना कहीं हम उसको बैच सकते हैं दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं गिववे के बारे में जानकरी देना चाहता हूं जो की एक electric कांटा होगा जो आपके कीटना सक हुआ या फंगी साइड हुआ इनको तॉलने के काम आएगा और इसमें भाग या participant लेने के लिए आपको करना क्या होगा कुछ नहीं जोस्तों इस गिवें पार्टिसिपट करने के लिए आपको सिर्फ अपना नाम कामेंट बाक्समें लिखना होगा और वीडियो को लाइक करना हो लिए वीडियो को पूरा देखना मैं फूट बॉरर और सूट बॉर को कंट्रोल करने के लिए आपको तीन दबाईयों के इस्तमाल करना होगा देंचिंग के लिए उसमें से पहली जो दबाई है वह है वाल्यूम फ्लेक्सी जो सिंजेंटर कंपनी के आती है और दूसरा आता है एक्टरा यह थार में तंसम किसी इस प्रेमें तो छोटेपटे च्टरीक से कंट्रोल हो जाता है इसके पाद जब में आपको क्या करना हुआ यदि आपको फ़ल में कीडे दिखाई देते हैं यह चेद दिखाई देते हैं तो आपको फिर थोड़ी सी महंगी मेंकली वहाइँ है वह आपको लेने होगी उसमे में आपको 2 ऍधिर बटाता हम दोस्तों उसमें आपको क्या करना होगी सबसे पहले आपके छीच में इस्टमबुडर और फू्ट वर्ट में हैं तो आप सबसे पहला जो एक लेंगे सीपनी उस Rosal की नाम کے प्लस फिपलियों या मक्षियों को मानने के लिए आपको लेना को कट आप हाइड्रोकलाइड जो कि धान को कंपनी का कैड़िडान के नाम से मिलता है तो यह तीनों दबाईओं को आपको एक साथ मिलाकर इस पर करना होगा तो आप कोई भी एक फंगी साइट ले सकते हैं तो देव इस पर आप करने के बाद जो है आपको लगभग 90-95 परशंट आपको इसके बाद भी आपको कट्रों नहीं मिलता तो आपके पास लास्ट जो दबाया वस्ती है वो वस्ती है इसस्पाइणु सेट की आप इस्पाइणू सेट का तभी इस्तिले करें जब आप यह ती दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस वीडियो की वेसे से बात के बारे में तो वेसे बास में दोस्तों आपको बता हूंगा कि इस टांबॉरर और फुट बूरर में जो है आप जेविक नेंदर भी कर सकते हैं वो भी बड़े आसानी से इसके ज्यादा खर्चे भी नहीं होगा सकते हैं तो इसके लिए दोस्तों आपको बैगन की फसाद के लिए इसल जो है इसमें फैरो में ट्रेप आता है जो हमें अपने खेद पर लगबग आठ से दस प्रती इकड़ के हिसाब से टांगने होते हैं वो लगबग उसकी जो कौस्ट है आज की रेट में सतर से असी दोसरा नितर के लिए आपको अपने खेद पर जो है थोड़ी धुकि दूड़ी पर जो है सबस्क्री 3 जो कि au हो गी आपके पक्षी आकर बैड़ें में गार घूंग से जो जाने हो वो आपकी वहीं पर रोख जाएगी और आपकी जो नर्मक्या या मादा मक्या है वो फेश से उत्पन नहीं हो पाएगी तो दोस्तों देखा कैसे आपने कि हमने आज इस फूट बुरर और सूट बुरर जैसी समस्या के लिए राइसानिक और जेविक निंदर्ण के बारे में यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और यदि आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल घंटे को दवाएँ ताकि आने वाले जो वीडियो है उसकी जानकरी आपको आसानी से मिल सके तो नमस्कार दोस्तों जैहन जैक को झाल चाइब चैज नाओडर में अस भ їं